नमस्कार वाइफ एक्टर में आपका स्वागत है मैं हूँ योगेश मिश्व फिरोज गांधी का नाम आप सबने जरूर सुना होगा फिरोज गांधी भारत की पहली महिला प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के पती थे आज की तारिक में कॉंग्रेस पार्टी के रास्टी अधक्ष राहूल गांधी के ग्रेंट फादर यानि दादा या बाबा करें इसी तरह फिरोज गांधी को भारत के पहले प्रधान मंत्री पंडित जोहाल नाल नहरू का सनिल्ला यानि दामात करा ना सकता है इन सारी खूबियों के लिए इन सारे रिष्टों के लिए आप फिरोज गांधी को जानते तो होंगे लेकिन फिरोज गांधी को जानने के और भी तमाम कारण है हलाकि फिरोज गांदी को ले करके आपको सोशल मीडिया पर तमाम तरह के तत्थे, तमाम तरह के कूतत्थे, तमाम तरह के प्रचार पढ़ने और देखने को मिले होंगे आपका उनसे सापका पड़ा होगा लेकिन फिरोज गांधी का जिक्र आते ही आपके दिमाग पर एक्षित्रों भरना चाहिए जिसका दृष्ष होना चाहिए कि फिरोज गांधी भारतिय संसत के एक बहुत नामचीन सदस्त है उनको यह सदस्ता और यह शोहरत ना तो इंद्रा गांधी से हासिल हुई थी ना ही जो हालना नहरू से हासिल हुई थी यह उन्होंने खुद भखुद हासिल किया था उन्होंने भस्ताचार के खिलाफ भस्ताचार को समूल नस्ट करने का बीड़ा उस समय उठाया था फिरोज गांधी का इलहाबाद के आनंद भौवन में प्रवेश इंद्रा गांधी की मा कमला नहरू के नाते हुआ था वाक्या यह है कि जवाहला नहरू जेल में थे उस समय कमला नहरू कॉंग्रेस के लोगों के साथ छोटे धर्ना प्रदेक्शन कर रही थी उन्होंने इलहाबाद के जी आई सी कॉलेज में एक धर्ना किया धर्ने पर बैठी थी फिरोज गांधी अपने दोस्तों के साथ कॉलेज की चाहर दिवारी पर बैठके चकल लस कर रहे थे मस्ती कर रहे थे धर्ने पर बैठी कमला नहरू अचानक भेहोश हो गई जो लोग धर्ने पर उनके साथ भगदळ बच गई कमला नहरू को उठा करके ले आया गया एक प्रण के नीचे लिटाया गया जहां थोड़ी सी चाहों थी उनके मूँपर पानी के चीटे मारे गए पंखा जला गया के बात शयर्णी को ऐसा मौका रहा होगा कि कि सारवजी का स्थान पर कंगला नहरू अकेले होंगी कमनेo हमेशा फिरोज गांधी के साथ दिखते थी चाहे धर्ना का सवाल हो प्रदर्शन को या कोई भी सारेटन होता था फिरोज गांधी अकेले नहीं दिखते थे फिरोज गांधी के बीच इतनी तीखी जड़प हुई कि इनके रिष्टे खराब हो गए। फिरोज गांधी ने उसी दिन ये कहा कि वो अब तीन मूर्थी आवास कभी नहीं है। तीन मूर्थी उन दिनों के प्रधान मंत्री उद्रा गांधी के पिता जोहलाल नहरू का आवास था इन्रा गांधी अपने पिता के साथ रहती थी। उस दिन की नाराज़गी के बाद यह सच है कि फिरोज गांधी कभी तत्कालीन प्रधान मंत्री आवास तीन मूर्ति नहीं गए तीन मूर्ति उनका पार्थिव शरीर गया फिरोज गांधी ने संसद में मूद्राकान उठा करके उन दिनों के प्रधान मंत्री जवालान नहरू पर बहुत बड़ा सवाल खड़ा किया था और वो मूद्राकान उस समय के सरकार पर भृष्टशार का एक ऐसा धबा था जिसके चलते नहरू को अपने वित्तमंत्री कृष्णामचारी को स्थीफा देलाना पड़ा था फिरोज गांधी कॉंगरेस के सांसर थे पर विपक्ष के वो अनओफिशल स्पोक्स परसन माने जाते थे फिरोज लोकतंत्र के हमायती थे 1957 में जब दूसरी बार राइबरेस से चुनाओ लड़ रहे थे तो उन्हें पता चला कि उनके पुराने पत्यदंदी नंद किशोर नाई के पास चुनाओ लड़ने के लिए जो जरूरी पैसे जमा करने होते हैं जमानत के वो ही नहीं फिरोज गांधी को ये बात पता चली उन्होंने अपने आदमी भेजा और नंद किशोर नाई को बुलवाया उन्हें अपने पॉकेट से पैसे दिये और कहा कि तुम जमारत के पैसे भर कर मेरे खिलाफ चुनाओ लड़ो उस कालखंड में संसत के भीतर जो कुछ भी कहा जाता था उसको रिपोर्ट करने का अधि और उन्होंने इसके खिलाफ आवाज उठाई यह प्राइवेट मेंबर बिल फिरोज गांधी प्रेसला के नाम से जाना जाता है आज मेडिया को जो संसद और विधान सभाव के कवरेज के स्वाधनता मिली हुई है उसका श्रे फिरोज गांधी को जाता है इंद्रा और फि 7 सितमवर 960 को फिरोज को दिल का दौरा पड़ा वो खुद कार चला कर विलिंटन होस्पिटल पहुँचे आठ सितमवर को सुबह जब फिरोज ने प्रांध आगे तब इंद्रा गांधी उनके पास खड़ी थी वह रात को ही त्रिवेंद्रम हवायड़े पर पहुशते ही इस घटना को सुनकर वापस एरपोर्ट से दिल्ली चली आई थी इंद्रा की जीवनी लिखनी वाली कैतरिन फ्रेंक ने लिखा है इंद्रा ने जोड़ देकर कहा कि वो फिरोज के शौ को नहला कर अंतिम संसकार के लिए तैयार करेंगे उस समय वहाँ कोई मौजूद नहीं 9 सितंबर को तिरंगे में लिप्टे फिरोज के अंतिस्टी दिल्ली के निगम बोध घाट पर हुई राजी उगांधी न अपने पिता फिरोज गांधी की चेता को अग्री दी कहा जाता है फिरोज के जो पहली बार दिल का दौरा पड़ा था तब उन्हुन अपने दोस्तों से कहा था कि मेरा अंतिम संसकार हिन्दू रित रिबाद से करना उन्हें पार्सियों के अंतिम संसकार का तरीका पसंद नहीं था पार्सियों के अंतिम संसकार में शौ को चीलों के खाने के लिए छोड़ दिया जाता है हाला कि इंद्रा गांदी ने फिरोज के शौ के सामने पार्सी रीत से गेह सारून पढ़ा उनके मुँपर कपड़े का एक पुकड़ा रखका अहनावेती का पहला पूरा अध्याय पढ़कर सुनाया फिरोज के अस्तिकलष संगम में प्रवाहित किये गए कुछ हिस्से सुरत के पुष्टैनी कवरगाह और कुछ इलाबाद के पार्सी कवरगाह में दफनाये गए फिरोज गांदी ने शुरुवाती पढ़ाई इलाबाद के सीवी कॉलेज से की थी फिरोज की मौत के बाद इंद्रा गांदी ने कहा था कि मुझे फिरोज की अचानक होई मौत ने बुरी तले हिरा दिया मैं फिरोज को पसंद नहीं करती थी पर प्यार करती थी जब फिरोज उपर गए तो मेरी जिन्दगी में सारे रंग ने मेरा साथ छोड़ दिया यही वज़ा है कि फिरोज गदी के मरने के बहुत सालों बाद तक इंदिर्या गदी सफित साड़ी पेहनती थी रंगों के साथ छोड़ने का वाकिया खुद इंद्र हगंधी ने अपने लोगों से कहा था, उन्हें उन्हें सुनाया था लगता है कि फिरोच को लेकर के जो धेर सारी बात हैं चल रही हैं उस पे इन तथ्यों इन प्रमाणों के बाद कुछ न कुछ विराम लगेगा मीडिया का आदमी होने के नाते उन्होंने मीडिया के लिए सुतंता के एक अधिकार दिया था लेखन का एक अधिकार दिया था इसलिए हमारे जिम्मदारी बनती थी कि ऐसे तथ फिरोच को लेके रखे जाएं जिन तथ्यों में सच हो और जो तथ फिरोच को ठीक से रेकांकित कर सकें फिरोच का असले शित्र पेश कर सकें इस बार इतना ही अगली बार फिर मिलेंगे किस इसी नए विमर्ष पर नए धेंग से बात करने के लिए नमस्कार.